बांद नहीं बनाना है किसी प्यारत में, नदी कटाव में बोल्डर पिचिंग करना है, ये पैसा लाकर के उसमें डाले वो मानन्दा बेसिन पडियोजना को अस्तगित करने के लिए 22 के पूर्व मंतरी सपूर्व विदायक हाजी अब्दु सुबान द्वारा लगातार अलग-अलग पंचायतों में बैठक का सिलसिला जारी है, जिसको लेकर उन्होंने हरिन्तोर पंचायत के माला हाट दुर्गा मंद सिर्पडिसर में बैठक कर लोगों को मानन्दा बेसिन अंदरकत बनने वाली बान से होने वाली नुकसान जैसे हजारों किसानों की भूमी बरबाद होना, नदी किनारे बसे लाखो परिवार को विस्तापित होना, नदी से एक किलोमीटर दूर तक जमिन का बान्द के अंद बार की समस्या उत्पन होना और मौजा कम मिलना आदी को समझाते हुए लोगों से ये भी रायली के मानन्दा बेसिन परियोजना बनना चाहिए या नहीं, जिस पर बैठक में उपस्ति सेक्रों अस्थाने ग्रामिनों ने बान्द नहीं बनने के समर्थन में अपना हाथ पुछी दिनों में पुछी दिनों में पुने बिहार के मान्य मुकमंतरी स्री नितिस कुमार और तेजिस्वी यादब से मिलकर इस बात को मजबूति से रखा जाएगा कि मानन्दा बेसिन में खर्च होने वाले आवंटित रासी से 22 के नदियों में बॉल्डर करा देना बे इसा बान में नहीं लगाए वो पसा गोल्डर फुजिंगड़े यही मांगा ने इंशाहला है इसके लिए जू होगा होगा क्या आप लोग उसके विद्वत में खड़ा उत्रेंगे हां खड़ा उत्रेंगे ऐसा देखा जाता है कि सरकार केस कर देती है दराती है तब कुछ परिषान के अंदर जो आएगा इसको नहीं हो तो शीद है उसके वाज दी जो कटा हो रहा है गाउंगाउं में उसके सामने अगर प्की बॉल्डर पीचिन किया जाए तो हम लोग इदर मढ़ जाएंगे बान का अंदर में रहेंगे तो बान नहीं होना क्या क्या नुक्साने बांद बनने के इससे अबजल है कि जहां नदी कटान है नदी कटान में बंडाल बानिये बंडाल का मिजिशिक पास के ये प्रविधायक आया हूँए थे अपनी بातों को रखेस्टे माननदा बेसिन बनाने से रोकने की बात कर रहे हैं जबकि तसलिम कि योजना का प्राकलन किस अंदाज में बन रहा है तो उसमें जो बताया गिया कि इसनी नदी महनंदा में गिरती है वो तमाम नदी में दोनों चरफ बांध बनेगा और जो खता हो रहा है तो कटाओ के लिए इसमें पोई योजना नहीं कटाओ के लिए प्यार सरकार कम ये कटाओ रोखने के लिए तो भारत सरकार का जो ये महनंदा पेशिन का जो बांध बनेगा अगर हमारे यहां बनता है तो बाईसी अनुमंदल में चार नदी है महनंदा है कंकई है पड़वान है पनार ये चारो नदी का अगर पूरे तरफ पच्छिन तरफ अगर बांध बन जाएगा ये इसे हम लोगा चल जा रहा है नदी में अजारों ये कर जमीन नदी में अपिर तो भी जमिञ जबीगा रही है नदी में चार गुना का ये खज़तका कता है दाम बूले गा चार जातका देगा वो जो चारगुना देगा कि अब का चारगुना देगा हो जो रेट में हम लोग बेच रहे हैं उस रेट को कहा हो मान रहा है नहीं मान रहा है वो बात तो अलग बात है रेट का अलिए जमीन का जो जमीन पर बांच जाएगा उस जमीन का वो तेगा चारगुना या पादूना लेकिन जो गाओं हमारा नदी के बांग के अंदर आ गिया जो गाओं दूब जाएगा पहलाब में दूबा वा रहेगा वो गाओं को पहले क्या पर वस्ता सरकार कर रहे हैं उसकी भी वस्ता पहले कर दे हो जो जिसका जितना जमीन में वो बसा हुआ है उतना जमीन और जितने बखार में सरकार तो हमीलों की है राहे एक बार दिये हैं चेस्टी जी और बहुत सारे मंतरी को फिर अभी हम लोग सब तैयारी करके जारहे हैं मंतरी से मिलेंगे अब महभूल साथ भी कल सर्वे कर रहे हैं वहाँ पर उनोग सरवे कर रहा है वह देख रहा है कि बनने से नुखसान है उसका माम लोग थे शुर में बोला है नहीं बनना चाहिए बाग नहीं बनना चाहिए किनारे में पूरा बांड बना दे उसको नदी किनारे में पुरा बांड बना दें है। और हमारे जाह का जो परवान नदी ऐसा है, इतना ट्रेया बेकाया कि इसको बनाने में एक भी गाहूं यह नहीं बचेगा है हमारा